नमस्कार, जय हिंद दोस्तों। दोस्तों बिहार दरोगा का सेट आपका डेली बेस पे करवाया जा रहा है और आज आप देखेंगे तो ये आपका सेट नंबर 25 है। इसके पहले का आपका 24 अपलोड हो चुका है। और दोस्तों ये आपका रोशन सर के द्वारा सेट निकाला गया है। तो क्वेश्चन का लेवल आपका बहुत ही बेहतरीन है जो कि आपके सिलेबस के अनुसार आपका है। तो पूरा प्रश्न देखिएगा ताकि आपका बिहार दरोगा में एक रिवीजन जो है बेहतर हो पाए। चलिए पहला हमारा प्रश्न क्या है इसको हम देख लेते हैं। देखिए पहला प्रश्न है कि पैगंबर मुहम्मद के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, यानी गलत हमारा क्या है। गलती के बारे में पूछ रहा है तो इसमें देखिए गलती हमारा क्या ऑप्शन है, जिसे इनकी मृत्यु की बात करते हैं तो 832 ईस्वी में हुआ है, यही हमारा गलत हो जाएगा। बाकी इनका जन्म जो है ईसा की छठी शताब्दी के अंत में अरब में हुआ था, सही है। इन्होंने एक नए धर्म यानी इस्लाम धर्म का प्रवर्तन किया है। मुस्लिम संवत हिजरी यानी 622 ईस्वी से जो है आरंभ हुआ था। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप जाएंगे तो आपका जो है पहले का डी जो है सही आंसर होगा। इनका अगर मृत्यु की बात करते हैं तो आपका 632 में हुआ है। कब हुआ है? 632 में इनका मृत्यु हुआ है। अगला है कि चांदी के उत्पादन में भारत का क्रमशः कौन सा राज्य प्रथम, द्वितीय व तृतीय स्थान पर आता है? क्या होगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका राजस्थान होगा, कर्नाटक और झारखंड। ऑप्शन नंबर जो है दूसरे का बी सही आंसर होगा। यदि राजनीतिक दल को क्षेत्रीय दल के रूप में मान्यता दी जाती है, यदि देखिए वह राज्य में या तो लोकसभा अथवा विधानसभा चुनाव में 8% जो है वोट प्राप्त करता है। ऑप्शन जो है हमारा तीसरे का सी सही आंसर होगा। बंगाल विभाजन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन जो है सही नहीं है? क्या हमारे इसमें गलत है? देखिए केवल दो हमारे इसमें गलत है, यानी विभाजन में बंगाल के पूर्वी भाग को उड़ीसा में मिला दिया गया था, यही हमारा गलत है। बाकी जो सही है उसको हम देख लेते हैं। जैसे बंगाल विभाजन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो लॉर्ड कर्जन था। इसके विरोध में उपजे स्वदेशी आंदोलन को आंध्र के डेल्टा इलाकों में वंदे मातरम आंदोलन कहा जाता था, तो ये भी हमारा दोस्तों सही है। निम्नलिखित कथनों में से कौन से भारत के बारे में सही है? सही उत्तर के चयन हेतु अधोलिखित कूट का उपयोग करके बताइए। इसका आंसर आप देखेंगे तो आपका 2 और 4 सही दिया गया है। जैसे दूसरा हमारा है कि यह स्थल मंडल के कुल क्षेत्रफल का लगभग 2.4% भाग पर जो है अधिकृत किए गए हैं। उसका जो है 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर का उपयोग भारतीय मानक समय को निर्धारित करने के लिए जो है दोस्तों किया जाता है। तो आपका 2 और 4 हमारा सही है। अगला है कि किस वाद में यह निर्णय लिया गया कि प्रस्तावना को न्यायालय में परिवर्तित नहीं किया जा सकता है।
इसका सही आंसर आप देखेंगे तो भारत संघ बनाम मदन गोपाल उन्नीस सौ सत्तावन, ऑप्शन नंबर जो है हमारा सिक्स का ए सही आंसर होगा। भक्ति आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, क्या हमारे इसमें सही है? चलिए देख लेते हैं। देखिए सही की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन का। तो देखिए भक्ति आंदोलन का प्रारंभ जो है दोस्तों तमिल देश के अलवार और नयनार संतों ने किया था, सही है। भक्ति आंदोलन के समर्थन समर्थक की बात करते हैं तो अधिकांश संत जो है महात्मा अब्राह्मण थे। भक्ति आंदोलन के संतों ने धार्मिक कर्मकांड का जो है खंडन किया है, तो आपका उपयुक्त हमारा जो है सब सही है। चलिए आगे हमारा प्रश्न है दिशा एवं स्थान मिलान करके बताना है। देखिए सबसे पूर्वी बिंदु की बात करते हैं तो आलमगीरपुर हो जाएगा, सबसे दक्षिणी बिंदु की बात करते हैं तो दैमाबाद, सबसे पश्चिमी बिंदु जो है ये आपको हो जाएगा सुतकां सुतकांगेडोर होगा, सबसे उत्तरी बिंदु जो है ये आपका मांडा, यानी ऑप्शन नंबर हमारा जो है एट का ए राइट आंसर होगा। टीपू सुल्तान के विरुद्ध अंतिम युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो है निम्नलिखित में से किसने किया था? निम्नलिखित में से किसके द्वारा ये किया गया है? तो ये आपका हो जाएगा जनरल सर डेविड बेयर्ड हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे नाइन्थ कहा तो हमारा यहाँ पर ए सही आंसर होगा। किस राष्ट्रीय उद्यान में कछुआ की चारों प्रजातियां पाया जाता है? सही उत्तर हो जाएगा आपका भीतरकनिका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे टेन का तो बी होगा। निम्नलिखित में से कौन एशियाई सोसाइटी ऑफ बंगाल के गठन से संबंधित नहीं है? एशियाई सोसाइटी ऑफ बंगाल के गठन से संबंधित नहीं है, तो क्या होगा इसका आंसर? देखिए इसका आंसर आप देखेंगे तो कार्निवालिस आपका नहीं है दोस्तों, बाकी विलियम जोन्स है, उसके बाद जो है नेथलियन हॉलहेड है, हेनरी थॉमस कोलब्रुक भी इसमें शामिल है। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किन किन जगहों पर समानांतर सरकार की स्थापना किया गया था? तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका केवल एक तीन चार होगा, जिसमें से आपका बलिया होगा, तामलुक और सतारा। एक तीन चार हमारे इसमें सही उत्तर होगा। हरिजनों की अक्षमता है ना, अक्षमता के लिए ऊंची जातियां जिम्मेदार हैं, उपयुक्त कथन ये किसका है? ये जो कथन है दोस्तों ये आपका एच जे खांडेकर का है। किसका है? एच जे खांडेकर का। ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। जोवाई, सुकरी एवं जोरारी निम्न में से किसकी सहायक नदियां हैं? ये सब किसकी सहायक नदियां हैं? तो दोस्तों ये आपका लूनी का है। किसका है? लूनी का। ऑप्शन नंबर देखेंगे तो सी सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान में राज्यपाल की नियुक्ति संबंधित प्रक्रिया कहाँ से लिया गया है, कहाँ से लिया जाता है?
तो इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका कनाडा जो है सही आंसर होगा। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी सही आंसर हो जाएगा। आगे हमारा है कि विजयनगर के विरुद्ध तालिकोटा के युद्ध में निम्न युद्ध में किन तीन राज्यों ने जो है संगठन बनाकर आक्रमण किया है? तो यहाँ पे देखेंगे तो आपका बीजापुर बीजापुर होगा, गोलकुंडा होगा और अहमदनगर होगा। तो यही आपका तीन एक तरीके से आप बोल सकते हैं राज्य राज्य जो है मिल करके एक आक्रमण किया था संगठन बना करके। दोस्तों उससे पहले आप सभी बता दें, देखिए बिहार दरोगा के लिए जो है टेलीग्राम पे ग्रुप बनाया गया है, आप वहां पे ज्वाइन होकर सेट बना सकते हैं। ये रहा WhatsApp number eight seven five six five four six five double three. आप इस पर जो है बिहार दरोगा लिख करके मैसेज कर दीजिए व्हाट्सएप पे, आपको प्रॉपर जानकारी मिल जाएगा। देखिए बोला कि स्वतंत्रता के बाद पैदा होने वाला या फिर वाली भारत की पहली राष्ट्रपति कौन है? देखिए भारत की पहली राष्ट्रपति पूछ रहा है दोस्तों, तो देखिए सत्रह का आंसर आप देखेंगे द्रौपदी मुर्मू है ना। ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद अंग्रेजों द्वारा किए गए अहमद है ना अहम बदलाव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही हमारा इसमें कौन सा नहीं है। देखिए अठारह का आंसर आप देखेंगे तो मुसलमानों की ज़मीन और संपत्ति बड़े पैमाने पर जब्त किया गया था, यही हमारा दोस्तों गलत है। बाकी ब्रिटिश मंत्रिमंडल के एक सदस्य को भारत राज्य के सचिव के रूप में जो है नियुक्त किया गया था, सही है। भारत के गवर्नर जनरल को इंग्लैंड के राजा या फिर रानी का निजी प्रतिनिधित्व का जो है घोषणा या फिर घोषित किया गया था, यह सभी हमारा सही है। अगला प्रश्न है कि बेकिंग लोकपाल योजना के बारे में असत्य कथन का यहाँ पे चयन करके बताइए, क्या हमारा इसमें गलत है? देखिए इसके द्वारा पारित आदेश अंतिम और बाध्यकारी होता है, यही दोस्तों हमारा गलत है। बाकी इसकी शुरुआत की बात करते हैं, चौदह जून उन्नीस सौ पंचानवे को किया गया है। यह एक जो है अर्धन्यायिक प्राधिकारी है, इसके द्वारा दिए गए सेवाएं जो है निःशुल्क होती है। अगला प्रश्न है कि अमन, ओस तथा बोरो किस फसल की प्रमुख प्रजातियां हैं? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो ये आपका चावल का हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ट्वेंटी का ए राइट होगा। निम्नलिखित घटनाओं और उनके समय को सम्मिलित करके बताइए, क्या हमारे इसमें आंसर होगा? चलिए इसको हम जूम आउट करते हैं ताकि आपको पूरा दिख पाए। देखिए पंद्रह सौ छप्पन की बात करते हैं तो यह आपको हो जाएगा हेमू और अकबर के बीच पानीपत का दूसरा लड़ाई हो जाएगा। पंद्रह सौ छब्बीस आप सभी को पता है दोस्तों, ये आपका बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पानीपत का प्रथम युद्ध हो जाएगा या फिर पंद्रह प्रथम लड़ाई। उसके बाद सत्रह सौ इकसठ ये दोस्तों आपका हो जाएगा अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच पानीपत का तीसरी लड़ाई हो जाएगा। सत्रह सौ उनतालीस की बात करते हैं तो नादिर शाह द्वारा दिल्ली में कत्लेआम, तो आप ऑप्शन आप देखेंगे तो इक्कीस का हमारा जो है सी होगा, तीन दो चार एक इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला है कि मुगल साम्राज्य कई इकाइयों में बटा हुआ था, इनका सही क्रम क्या है? इनका सही क्रम देखेंगे तो सूबा होगा, सूबा, सरकार, परगना और गांव। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अगला है कि उपापचय दर सर्वाधिक होती है। देखिए उपापचय दर देखेंगे आपका तो ये आपका चूल्हे में होगा। क्या होगा? ऑप, चूहे में होता है, इन रैट्स में। ऑप्शन नंबर ए होगा। युवा 2.0 युवा लेखकों को परामर्श देने वाली प्रधानमंत्री योजना prime minister scheme for mentoring young author की शुरुआत जो है किसने किया है? तो ये शुरुआत किया गया है दोस्तों आपका शिक्षा मंत्रालय होगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका ए राइट होगा। ऐसा कौन सी धातु के ऑक्साइड हैं जो अम्लों के साथ साथ क्षारों के साथ भी प्रतिक्रिया करते हैं? प्रतिक्रिया करते हैं तो देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका एम्फोटेरिक ऑक्साइड हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका 25 का सी होगा। छब्बीसवां अंतर्राष्ट्रीय मालाबार नौसेना अभ्यास निम्नलिखित में से कहाँ पर हुआ है? तो ये कहाँ हुआ है दोस्तों? तो ये आपका जापान में हुआ है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। रियासतों को भारत में सम्मिलित करने के लिए किसके नेतृत्व में एक रियासती मंत्रालय जो है बनाया गया है? रियासती मंत्रालय बनाया गया है, तो क्या है इसका ऑप्शन बताइए 27 नंबर का। देखिए 27 का ऑप्शन आप देखेंगे तो सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर 27 का डी होगा। नाभिकीय अभिक्रियाओं में संरक्षित रहता है। 28 का उत्तर आपको हो जाएगा केवल ऊर्जा होगा, ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा। भविष्य का ईंधन कौन सा है? देखिए भविष्य का ईंधन आप देखेंगे तो ये आपका हाइड्रोजन होगा। क्या होगा? Hydrogen, option number B. निम्न में से कौन पारिस्थितिकीय तंत्र का अकार्बनिक घटक है? इसका उत्तर आपको हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आप 30 का देखेंगे तो डी राइट होगा। मानव शरीर की पल्स दर की जांच क्यों की जाती है? देखिए पल्स दर की जांच आप देखेंगे तो दिल की फंक्शनिंग जांचने के लिए दोस्तों किया जाता है। ऑप्शन नंबर जो है हमारा 31 का ए होगा। असत्य कथन का चयन करके बताइए क्या हमारे इसमें असत्य है। देखिए केंद्रीय बैंक के रूप में आरबीआई की संस्तुति जो है शिवरामन समिति ने दिया था, यही हमारा गलत है। बाकी आरबीआई के प्रथम गवर्नर जो है सर ऑसबॉर्न स्मिथ थे। प्रथम भारतीय एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम RBI governor C D Deshmukh थे। बैंकों के राष्ट्रीयकरण के समय आरबीआई के गवर्नर की बात करते हैं तो एल के झा थे। अगला है कि एक पॉइज श्यानता गुणांक के एसआई मात्रक पूछ रहा है। देखिए एसआई मात्रक आप देखेंगे दसवां भाग होता है। क्या होगा? दसवां भाग होता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। राजस्थान हाई कोर्ट का मूल स्थान कहाँ है?
देखिए राजस्थान हाई कोर्ट का मूल स्थान आप देखेंगे तो ये आपको जोधपुर में देखने को मिलता है। कहाँ पर? जोधपुर में, ऑप्शन नंबर बी। अगला है कि आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप 2022 में भारत की महिला जूनियर टीम ने कांस्य पदक जीता है। यह प्रतियोगिता किस देश में आयोजित किया गया है? तो ये आपका काहिरा यानी मिस्र हो जाएगा। क्या होगा? मिस्र। ऑप्शन नंबर जो है ए सही आंसर होगा। किस सेना ने अपने अधिकारियों के लिए एक नई हथियार प्रणाली शाखा की स्थापना किया है? कौन सा वो सेना है बताइएगा। देखिए 36 का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा भारतीय वायुसेना होगा, जो कि ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला कि आजकल सड़कों पर रोशनी के लिए प्रायः पीले लैंपों का प्रयोग किया जाता है। उन लैंपों में निम्न में से किस गैस का प्रयोग दोस्तों किया जाता है? सही आंसर आप देखेंगे सैंतीस का, तो ये आपका सोडियम होगा। क्या होगा? सोडियम, ऑप्शन नंबर ए होगा। माता की नागरिकता के आधार पर विदेश में जन्म लेने वाले बच्चों को नागरिकता प्रदान करने का प्रावधान किसके द्वारा किया गया है, किसके द्वारा दिया गया है? इसका आंसर आप देखेंगे तो नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे, ऑप्शन नंबर हमारा जो है अड़तीस का ए राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसे वर्ष 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार जो है प्रदान किया गया है? नोबेल शांति पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो देखिए ये आपका हो जाएगा एल एस बिलातियास्की हो जाएगा, रूसी समूह मेमोरियल्स, यूक्रेन का संगठन सेंटर ऑफ सिविल लिबर्टीज। तो आप बोल सकते हैं उपयुक्त हमारा जो है सब सही उत्तर होगा। सूर्य प्रकाश पृथ्वी पर किस माध्यम से पहुंचता है? किस माध्यम से पहुंचता है? तो ये आपका ऊष्मा विकिरण होगा। क्या होगा? ऊष्मा विकिरण, ऑप्शन नंबर बी। निम्नलिखित तिथियों में से किस दिन भारत में नागरिक सेवाएं दिवस मनाया जाता है? नागरिक सेवाएं दिवस दोस्तों ये आपका मनाया जाता है। तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा 21 अप्रैल। क्या होगा? 21 अप्रैल, ऑप्शन नंबर डी। समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक कौन है? उत्पादन पूछ रहा है कौन है, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों फाइटो, फाइटो प्लेंक्टॉन्स हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। जनसंख्या का पारिस्थितिकीय अध्ययन किसे कहते हैं? जनसंख्या का पारिस्थितिकीय अध्ययन आप देखेंगे तो इसका सही आंसर हमारा क्या होगा? तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों डेमिकोलॉजी होगा। क्या होगा? डेमिकोलॉजी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर जो है डी सही आंसर होगा। हाल ही में प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य कौन सा है? तो क्या होगा इसका सही आंसर? इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपका उत्तर प्रदेश होगा। क्या होगा? उत्तर प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक क्रांति का कारक जो है नहीं था? औद्योगिक क्रांति का कारक दोस्तों आपका नहीं था। तो देखिए 45 का आंसर आप देखेंगे तो आपका धर्म सुधार आंदोलन होगा। ऑप्शन नंबर आपका ए राइट होगा। किस जीव में हानिकारक पदार्थों के एकत्रीकरण को, है ना, एकत्रीकरण को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है?
देखिए इसका उत्तर आप देखेंगे तो आपका जैव संचयन हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर छियालीस का ए राइट होगा। हाल ही में प्रधानमंत्री ने यूएन चीफ के साथ मिलकर गुजरात में कौन सा मिशन जो है लॉन्च किया है? गुजरात में कौन सा मिशन लॉन्च किया है? देखिए इसका आंसर आप देखेंगे सैंतालीस का तो आपका हो जाएगा मिशन लाइफ होगा। क्या होगा? मिशन लाइफ। ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर होगा। हाल ही में स्वीडन के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? स्वीडन के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है। देखिए अड़तालीस का आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा, हेनरी होगा। क्या होगा? Henry, option number D. प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत जो है कब हुआ है? प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत आप देखेंगे तो ये आपका एक मई 2016 में हुआ है। एक मई 2016 में हुआ है, ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। हाल ही में फ्रांस सरकार निम्नलिखित में से किस भारतीय गायिका को अपने सर्वोच्च सम्मान जो कि Chevalier de l'Ordre des Arts et des पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका उत्तर देखेंगे तो अरुणा, अरुण साहिब नाम, जो कि ऑप्शन नंबर आपका डी सही आंसर होगा। हाइड्रा है क्या? इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए इक्यावन का आंसर देखेंगे तो आपका मांस भक्षी है, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर होगा। असत्य कथन का यहाँ पे चयन करके बताना है क्या हमारा इसमें गलत है। देखिए लोकसभा भंग होते ही अध्यक्ष का पद जो है रिक्त हो जाता है, जो कि यही हमारा गलत है। बाकी प्रोटेम स्पीकर तब तक कार्य करता है जब तक नए अध्यक्ष एवं उपाध्यक्ष का चयन नहीं कर लिया जाता है। लोकसभा का अध्यक्ष जो है सामान्य सदस्य के रूप में शपथ लेता है। अध्यक्ष उपाध्यक्ष को एक सॉरी अध्यक्ष उपाध्यक्ष को एवं उपाध्यक्ष जो है अध्यक्ष को, मतलब एक दूसरे को वो लोग जो है त्यागपत्र देते हैं। तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं आंसर जो है हमारा बावन का डी गलत है। विश्व में साम्यवादी शासन की स्थापना सर्वप्रथम किस देश में हुई है? ये आपका कौन से देश में हुआ है? तो देखिए ये आपका रूस में हुआ है। कहाँ पर? रूस में हुआ है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अब यहाँ पे देखिए चौवन नंबर जो है मिलान करके बताना है। देखिए एकता नगर की बात करते हैं, देश का सबसे बड़ा भूल भुलैया उद्यान है। बड़ोदरा की बात करते हैं तो सी दो सौ पंचानवे विमान निर्माण संयंत्र है। कदमत समुद्र तट की बात करते हैं तो ये आपका ब्लू चिप की सूची में शामिल। लोथल की बात करते हैं, राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिषद स्थल, ऑप्शन नंबर हमारा जो है ए सही आंसर होगा। चलिए अगला है कि मनुष्य का एक कवक जनित रोग है कौन सा? पचपन का आंसर आपको हो जाएगा रिंग वार्म हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका डी होगा। निम्नलिखित में से किसने जो है नई पुस्तक एशिया का परमाणुकरण जारी किया है? एशिया का परमाणुकरण दोस्तों ये आपका जारी किया है। देखिए इसका सही आंसर आप क्या हो जाएगा बताइएगा छप्पन का, तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा फ्रांसीसी लेखक रेने नाबा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका छप्पन का ए सही उत्तर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन जो है अर्थविज्ञान में नोबेल नोबेल मेमोरियल पुरस्कार प्रदान करता है? नोबेल मेमोरियल पुरस्कार जो है प्रदान करता है।
तो ये रहा इसका सही आंसर। देखिए संतावन का सही आंसर आप देखेंगे तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा the Royal Swedish Academy of Sciences हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही होगा। कौन सा फल जो है नट है? इनमें से आपका कौन सा फल दोस्तों नट है? तो ये आपका काजू होगा, ऑप्शन नंबर डी। यूनेस्को ने सोहरा में ममलूह गुफा को दुनिया के पहले सौ आईयूजीएस भूवैज्ञानिक स्थलों में चुना है। यह निम्नलिखित में से किस राज्य में अवस्थित है? यह कौन से राज्य में अवस्थित है? देखिए आपको मेघालय में देखने को मिलता है। कहाँ पर? मेघालय में, option number C. R N Malhotra committee संबंधित है किससे? आर एन मल्होत्रा जो समिति है ये आपका संबंध रखता है दोस्तों, आपका देखेंगे तो बीमा क्षेत्र से हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। फ्लाइंग गिलहरी एवं लाइन टेल्ड मकाक किस क्षेत्र की एक नई विशिष्ट स्थानीय प्रजाति है? इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो ये आपका पश्चिमी घाट होगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। नेत्र प्रचलन के नियम हेतु किन किन नेत्र जो है पेशियां पाई जाती हैं? बासठ का आंसर आप देखेंगे तो ये आपका छः हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर होगा। क्यू किस खेल से संबंधित है? जो आपका क्यू है दोस्तों किस खेल से संबंध रखता है? तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों बिलियर्ड्स से है। किससे है? बिलियर्ड्स से, ऑप्शन नंबर डी। वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं, वसा में घुलनशील विटामिन होते हैं तो ये आपका कैल्सीफेरॉल, कैरोटीन और टोकोफेरॉल। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे चौंसठ का तो बी सही आंसर होगा। भारत में पहला फैक्ट्री कानून जो है किस वर्ष बना है? भारत में पहला फैक्ट्री कानून किस वर्ष में बना है? क्या होगा इसका सही आंसर? देखिए पैंसठ का उत्तर आप देखेंगे तो आपका अठारह सौ इक्यासी हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। एशिया के सबसे बड़े संपीड़ित बायोगैस संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? जो इसका उद्घाटन है दोस्तों कहाँ पर किया गया है? इसका सही आंसर आप देखेंगे तो आपको पंजाब में देखने को मिलता है, ऑप्शन नंबर सी होगा। भारत के किस राज्य में राष्ट्रीय जल क्रीड़ा संस्थान है, कहाँ पर? तो ये आपको गोवा में देखने को मिलता है। कहाँ पर? गोवा में। कौन सी बीमारी जो है दिल से संबंधित नहीं है? कौन सी बीमारी दोस्तों आपका दिल से संबंधित नहीं है? तो इसका आंसर आप देखेंगे तो डिप्थीरिया, ऑप्शन नंबर आपका जो है अड़सठ का सी सही आंसर होगा, डिप्थीरिया। हाल ही में किसे नए रक्षा सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है? सही उत्तर आपका हो जाएगा उनहत्तर का गिरिधर अरमाने होगा, Giridhar Aramane, option number A. राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे?
इसका सही उत्तर आप देखेंगे तो यू एस ढेबर, जो कि ऑप्शन नंबर सत्तर का ए होगा। हाल ही में जम्मू कश्मीर में जलवायु परिवर्तन पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया गया है? निम्नलिखित में से किसके द्वारा ये किया गया है? तो देखिए आप देखेंगे तो महिमा महिमा रिसर्च फाउंडेशन, समाज कल्याण विभाग, शेर ए कश्मीर कृषि विज्ञान और प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय जम्मू। तो आप देखेंगे तो इनमें से सभी के द्वारा ये किया गया है, ऑप्शन नंबर आपका डी होगा। अगला है कि एंटवर्प हीरे के तराशने एवं व्यापार का एक अग्रणी स्थान कहाँ पर स्थित है? जो आपका अग्रणी स्थान है ये आपको देखने को मिलता, मिलता है नीदरलैंड में, जो कि ऑप्शन नंबर सी होगा। एक लोलक का आयाम ए है, एक पूर्ण दोलन में तय किया गया दूरी का मान क्या है? तय किया गया दूरी का मान आप देखेंगे तो आपका फोर ए होगा। क्या होगा? फोर ए। एक वस्तु के जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भरता है, एक वस्तु के जड़त्व की प्रत्यक्ष निर्भरता क्या है? तो 74 का देखेंगे तो ये आपका द्रव्यमान पर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका 74 का ए होगा। 23 जनवरी को नेताजी के किस जयंती के अवसर पर मैं भी सुभाष अभियान की शुरुआत किया गया है? देखिए 75 का आंसर आप देखेंगे तो ये आपका 125वां हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। भारत में सर्वप्रथम दिखाई देने वाला कंप्यूटर वायरस कौन सा है? देखिए कंप्यूटर वायरस आप देखेंगे छिहत्तर नंबर का, तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा सी ब्रेन होगा। क्या होगा? सी ब्रेन। ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर होगा। अगला है कि एक वर्ग में प्रत्येक विद्यार्थी, यानी आप ये देखेंगे तो मैथ प्लस रीजनिंग का क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, तो आप आराम से ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, वहाँ से आप ये सब क्वेश्चन बनाइए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। भारत में स्वराज पार्टी की स्थापना निम्नलिखित में से किन कारणों से किया गया था? देखिए स्वराज पार्टी की स्थापना के बारे में पूछ रहा है, तो कौन सी वजह से ये किया गया था? बयासी का आंसर आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन जो है वापस लेना, काउंसलिंग है ना, काउंसिलों में प्रवेश कर अंग्रेजों को मनमाने ढंग से कार्य न करने देना। तो ऑप्शन जो है हमारा एक और दो सही हो जाएगा। भारत के संविधान में किए गए अनुच्छेद में करों को केंद्र द्वारा लगाया गया, लगाया तथा एकत्रित किया जाता है, लेकिन केंद्र और राज्यों के बीच वितरित किया जाता है। देखिए तिरासी का देखेंगे तो आपका 270 हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। अंग्रेजों की पंजाब विजय के संदर्भ में विचार कीजिए। दोस्तों देखिए 1845 में पहला पहला अंग्रेज सिख युद्ध शुरू हुआ है और खालसा की हार के साथ जो है युद्ध समाप्त हुआ है। पंजाब पर जिस समय अंग्रेजों का कब्जा हुआ उस समय डलहौजी गवर्नर जनरल था। 1848 ईस्वी में पंजाब में अंग्रेजों के खिलाफ कई विद्रोह हुए और उसके बाद उसके बाद दूसरा अंग्रेज सिख युद्ध हुआ। तो आप बोल सकते हैं एक और दो तीन हमारा सब सही है।
फुटबॉल फॉर स्कूल कार्यक्रम पहल किस संस्था द्वारा शुरू किया गया है? ये कौन सी संस्था के द्वारा ये शुरू किया गया है? तो ये आपका फीफा हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी राइट होगा। किन दो जैन तीर्थंकरों के नाम का यानी नामों का उल्लेख जो है ऋग्वेद में मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है तो ये आप देखिए ऋषभ देव और अरिष्टनेमी। ऑप्शन नंबर आप देखेंगे छियासी का तो हमारा डी सही होगा। आर्यों के मूल निवास स्थान को लेकर विभिन्न विद्वान के विचार का यहाँ पे मिलान करके बताना है। देखिए यहाँ पे विद्वान और आर्यों का मूल निवास दिया गया है, तो यहाँ पे देखिए मैक्स मूलर दिया गया है और एक तरफ हमारा जो है तिब्बत दिया गया है। तो चलिए इसको हम देख लेते हैं, इसका ऑप्शन हम आपको बता देते हैं, आप इसको आराम, आराम से अरेंज कर लीजिएगा। देखिए सतासी का देखेंगे तो आपका यहाँ पर सी हो जाएगा, तीन दो एक चार एक पाँच दो होगा। आप ऑप्शन देख लीजिए अच्छे तरीके से। भारत में स्थित हिमालय की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? सबसे ऊंची चोटी आप देखेंगे दोस्तों तो यह आपको हो जाएगा कंचनजंगा होगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी होगा। मानक समय रेखा एवं कर्क रेखा एक दूसरे को कहाँ काटती है? सही आंसर आप देखेंगे 89 का, तो ये आपका हो जाएगा दोस्तों छत्तीसगढ़ होगा। क्या होगा? Chhattisgarh, option number B. निम्न में से कौन मुस्लिम लीग के सदस्य अंतरिम मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हुए थे? अंतरिम मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हुए थे। देखिए आसफ अली दोस्तों इसमें आपके शामिल नहीं हुए थे। बाकी लियाकत अली खां, जोगेंद्र नाथ मंडल और अब्दुल रब नासवर नस्तर जो है लोग शामिल हुए थे। नौ डिग्री चैनल अवस्थित है। देखिए नौ डिग्री चैनल की बात कर लेते हैं तो मिनी कॉय लक्षद्वीप हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर इक्यानवे का हमारा सी होगा। किस राज्य में नगरपालिका का सीमा क्षेत्र अधिसूचित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा दोस्तों इसमें आपका सक्षम है? कौन इसमें आपका सक्षम है? देखिए संबंधित राज्य का राज्यपाल ये आपका सक्षम है, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बानवे का बी होगा। किस परियोजना को कनाडा बांध के नाम से भी जाना जाता है? किस नाम से हम इसको जानते हैं? तिरानवे का आंसर आप देखेंगे तो ये आपका मयूराक्षी परियोजना हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी सही उत्तर होगा। नोट छापने के कागज बनाने का सरकारी कारखाना कहाँ पर अवस्थित है? देखिए सरकारी कारखाना की बात कर लेते हैं तो ये आपका हो जाएगा होशंगाबाद होगा। क्या होगा? होशंगाबाद। किस पंचवर्षीय योजना में कृषि क्षेत्र में औसत वृद्धि दर सर्वाधिक रहा है? देखिए आपका आठवीं हो जाएगा। क्या होगा? आठवीं, ऑप्शन नंबर सी होगा। एलोरा की गुफा पंद्रह के भित्ति चित्र जिसमें भगवान विष्णु को नरसिंह अवतार में दिखाया गया है, किस काल की कृति है? ये किस काल की कृति है बताइएगा। देखिए ये आपको हो जाएगा राष्ट्रकूट काल हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका छियानवे का ए सही आंसर होगा।
निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन प्राचीन भारत की श्रेणी व्यवस्था के बारे में असत्य है, यानी हमारा गलत क्या है? देखिए, श्रेणी व्यवस्था मात्र उत्तर भारत में प्रचलित था, यही हमारा दोस्तों यहाँ पे गलत है। बाकी श्रेणी व्यापारियों और कारीगरों का संगठन था। उत्पादित वस्तुओं की गुणवत्ता और कीमत संबंधित श्रेणी द्वारा निर्धारित किया जाता था। श्रेणी अपने सदस्यों के आचरण पर भी नियंत्रण रखा करती थी, ये भी हमारा सही है। किस जीव को संरक्षण के लिए सेवा सेव नामक कार्यक्रम को आरंभ किया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा गिद्ध होगा। चौहत्तरवां संविधान संशोधन को कब जो है दोस्तों लागू किया गया है? तो ये आपका लागू हुआ है एक जून उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन नंबर बी होगा। कैबिनेट मिशन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, सही हमारा क्या है? देखिए, इसमें अलग पाकिस्तान की मांग अस्वीकार कर दिया गया था। इसमें सुझाव दिया गया, गया था कि भारत को मुस्लिम बहुल क्षेत्रों को कुछ स्वायत्तता देने देते हुए एक ढीले ढाले महासंघ के रूप में जो है संगठित किया जाए। तो आप बोल सकते हैं एक और दो हमारा इसमें सही है। दोस्तों यहीं पर हमारा जो है सेट समाप्त होता है। अब आपको कमेंट करना है कि आप लोग कितना प्रश्न सही किए हैं, और इसके पहले का भी आप वीडियो जो है रिवीजन करते रहिए ताकि आपका एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से रिवीजन होता रहे। आपका कमेंट आ रहा है सर आरपीएफ का जो है आप प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड कराइए। अगर आपका कमेंट रहता है तो हम आरपीएफ पर शुरुआत कर सकते हैं। आपका देखते हैं किस तरीके से आपका एक तरीके से सपोर्ट रहता है। चलिए दोस्तों आज के लिए यहीं पर, अगले वीडियो में बहुत जल्द मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।